नमस्कार और आप देख रहे हैं पलपल तबाख गुट का एक जहर है जो सर्याम बाजारों की रेडियो में बिक रहा है सरकार केवल इनकी पनियों पर जेतावनी लिख कर छोड़ देती है उनका मानना है कि यह एक जहर है और इससे कैंसर होता है और उसके बाद क्या होता है अपना पला जहाड लिया जाता है परन्तु आज इसकी चपेट में युवा मजदूर और गरीब तक बाज सबसे ज़्यादा आ रहा है जिसकी वज़े से लोगों में कैंसर होना आम बात है हाला कि सरकार ने प्लास्टिक पन्नी को बेन किया है कि प्लास्टिक में कोई भी समान नहीं ले जाया जाएगा परन्तु आपको बता दे कि समान लाने वाला लिफापा जरूर बंद हो गया है लेकिन तंबाको गुटका से लेकर के और दूसरी चीज़े हैं जैसे कुरकरे हैं और बच्चों को खिलाने वाले समान जो स्कूलों के आगे दुकाने लगी रहती है वो प्लास्टिक की थेलियों और पनियों में आराम से बिक रहा है ना खुशे उसे कोई रोकने वाला है और ना ही उसे रोकने का प्रयास किया जाता है खेर हम बात कर रहे हैं गुटका की यानी जर्दे की इसको लेकर के हमने सहर में कुछ लोगों से बापचित की और सभी का कहना है कि गुटका एक गंद की फेलाने वाला जहर है इससे लोग लगातार बेमार हो रहे हैं और इसी की वज़े से लोग खाना-खाना आद छोड़ रहे हैं लोग भरपूर पोशन लेनी की बज़ाये इसकी चपेٹ में आते जा रहे हैं यह आसानी से हर जगें पर उपलग्ध हो जाता है इसकी कीमत भी बहुत कम होती है इसलिए गरीब तक्वा और मजदूर वरग इसको आसानी से खरीच सकता है लोग गुटके को पान में मिला कर के भी खाते हैं ताकि इसका स्वाद अलग हो सके सरकार ने ये सब बंद किया हुआ है लेकिन धडरले से विक भी रहा है अगर इसे तुरंट बंद नहीं किया गया तो आने वाला समय बड़ी गंभीर ववस्ता और परिस्थितियों को पैदा कर सकता है यहां सबसे बड़ी विडंबना ये रहती है कि लोगों को खरीदने के ल है और ब्रिमारियों की जड़ है जो पूरे देश में फैलती जा रही है इसके बारे में जब हमने कैथल के डॉक्टर आपी मान से बात की तो उन्होंने बताया कि यह एक धीमा जहर है पहले तो यह भूप लगाना बंद कर देता है फिर यह एसीडिटी पैदा करता है और फ पेट में आते हैं और इसकी आदी हो चुके हैं वहें नशामुक्ति केंदर का सहरा ले सकती हैं इसके अलावावे डॉक्टरों से भी राए लेसकते है और घर वाले भी उन्हें फपर्ट करें से निजात पाशाएं आईए देखते हैं सहर में लोगों की क्या राय हैं क्या कहना जाते हैं लोग पलपल कैथल से नमिन बलाउत्रा की विशेश रिपॉर्ट के साथ देखिये इस पूरे भारत वर्ष के अंदर गुटका खैनी खाने की वज़े से लाखों लोगों की मौत होती है और सरकार भी उस पे परियासरत रहती है के भी गुटका बंद हो और जो गुटका का निर्मान होता है जो बनाया जाता है तो उसमे लिखा भी रहता है के भी ये सहत के लिए हानिकार के और जान ले वा है लेकर लिखने मातर से इससे कोई फरक नहीं पड़ता और ना ही गुटका जुट रहा है तो सरकार को चाहिए कि गुटका को बिल्कुल बंद कर दे और बिल्कुल इस पर प्रती बंद लगा दे जब तक प्रती बंद नहीं लगाएंगे तो गुटके को बंद करना पड़ेगा हजारों लोगों को कैंसर की वज़े से गुटके की वज़े से कैंसर होता है मूँ का गले का और लाखों लोगों की इस बिनाई मौत के अंदर जान देनी पड़ती है मैं चाहता हूं कि सारा जो गुटके पर प्रती बंद लगाना चाहिए पूरे शहर में जो तमाखों खाने का काम करते हैं जो जगह जगह थूखते हैं सरकारी दफ्तरों में देखा पाया होगा आपने सड़क पे देखा आए यह बड़ा गंदगी का महोल पैदा कर देते हैं इससे हमें नहीं उनके स्वास्ते के ओपर भी बहुत ज़्यादा गंदा असर पड़ता है मैं सभी से आम नागरिक से और जो खाते हैं उन्हीं सभी से यह अपील करता हूं कि यह बहुत बुरी चीज है इसको नहीं खाना चाहिए इससे ब्लड कैंसर भी होता है और सभी पर कार की दीरे-दीरे बिमारिया उसको जगड़ देते हैं बिल्कुल सर इसको एपर सरकार को पाबंदी लगाने चीए जहां बड़ी-बड़ी फैक्टरी जो कार खाने चलाए गारे इसको बनाने के लिए गंदी जीचों को बनाने के लिए इन सभी को पर बहन लगाने चीए और अगर नहीं बंद करते तो एक ऐसा कानून प्रवदा पर बनाके इन सभी को बंद करके इनको टेक्स लगा देना सीए जीए जिस्परी के सब्सक्राइब आप अपना मैं नवीन मुलावत्रा हूँ जब जार में देख रहें कि गुटका सरयाम भिक रहा है युवा खारे है मुदूर खारे है क्या सको बनाने कर देने जाए ज़ए बुटका बहुत ही खतरनाक बिमारी की जो है पैदा करता है सरकार ने इस पर बैन भी लगाया कु है ये गुटका है ये तमाकू है ये इपिक्रा है और ये इतने इसके खातक परिनाम है कि इसके पहुंच पर भी लिखा होता है कि इसके खाने से कैंसल होता है लेकि उसके बावजूद भी जो है लोग इसको नशा करने के लिए इसको खाते हैं इस समाज के लिए एक बहुत कड़ा रुक अपनाए ताकि आम आदमी को इस खतरनाक बिमारी इस से मुँ का कैंसर हो जाता है लंग्स का कैंसर हो जाता है तो ऐसे सी बिमारियां जो हमरे देश को होगी, हमारे युवापीडी जो है ऐसे बरबाद हो जाएगी तो इसके लिए सरकार को चाहिए कि इसको सक्ती से रूख अपनाते हुए इस पर पूरी तरह से बैन करें और जहां भी अधिये को बिकता है तो उसके खलाब जो है कड़ी कारवाई करें कि इसके अधिये के बड़ा प्रस्वान हो चुका है युवाभी आरहे हैं सी च्वेट में खास्तों पर मिज़ूर रखतों जादे चाहिए किस तरह इसे मसाल है इसे कैसे बिश्वाची तेखिए गुटकर के जादा यूज से एक तो सबसे पहले लोग सो फेटाइट इसमें हो कि इसके खयए कि युटकर नियुक लगनी बंद हो जाती है पशिएंट को के श्राइटीटीस हो जाती है तेजाब बंना शbn हो जाता है उसकी स्लीप डिश्टरब होती है जिसके काम उसका आयमन सारन स्व दैस्क्स हो घाले में खराब भी आने शorgt जुरू जाती है जिसे तो क्या अपने लगता है कि डिबिसका कोई फाइदा ही नहीं है किसे प्रासर प्लोग है इसको बोल्विल को बन कर रहे हैं हंड़े पसंट पर जाना चाहिए इसको कोई यूस नहीं से यूसलस थे और जिन लोगों को इस यादत पढ़िगे हों कैसे चोड़े हैं देखी कोई कि आदत चोड़ने के लिए सबसे पहले तुसको समझना होगा उसका इसके साइड इफेक्ट को समझना होगा अपनी विल पावर के पर वरक करना होगा क्योंकि नॉर्मली हम देखते हैं कि जैसे मजदूर है वो ब्रेक लेने के लिए गुटके का इस्तेमाल करते हैं उनको प्रोपरी चीज को समझना होगा कि इससे जब आपको भूख लगती है आपको खाना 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 चीए आज बजाए गुटका लेने के तो उसको जीरी तरह आपने पर वरक करना पड़े कांसलिंग सेशन्स होते हैं साक्यार्टी सेंदेलें नशामुक्ति केंदर होते हैं उ आपन मुंदक्ति को बाइनो बाइस है आपन कौॉ ओग एक बिलाग डपारी प्रवारी लेकाटर घचेगा लता लेक झालाग तो नहीं रएगा लेकाटर अमड़ने नहीं यहां झाल और टाल्डादि नहीं कर दो कर दो कर दो कर दो